उमड़ घुमड़ कर आते बादल, गरज बरस कर आते बादल, काले काले भूरे पीले, कितना हमें डराते बादल। बच्चों को कितना मजा आ रहा है बारिश में। बच्चों ने जो कविता गाई उसमें अलग-अलग वर्णों का मेल हुआ है। वर्णों का यह मेल शब्द कहलाता है। इसका अर्थ यह है कि वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। शब्द के भेद। हिंदी में चार अलग-अलग आधारों पर शब्दों के अलग-अलग भेद होते हैं। ये आधार हैं अर्थ के आधार पर शब्द भेद, रचना या बनावट के आधार पर शब्द भेद, स्रोत यानी उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद, व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्द भेद, अर्थ के आधार पर शब्द भेद। अर्थ के आधार पर शब्दों के चार मुख्य भेद होते हैं। एकार्थक शब्द, अनेकार्थक शब्द, समानार्थक या पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द। एकार्थक शब्द, जिन शब्दों का एक ही अर्थ होता है उन्हें एकार्थक शब्द कहते हैं, जैसे मेज, गाय आदि। अनेकार्थक शब्द, जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं, जैसे दंड, डंडा, जुर्माना, बांस का टुकड़ा। समानार्थक या पर्यायवाची शब्द, जिन शब्दों का अर्थ एक समान होता है उन्हें समानार्थक शब्द कहते हैं, जैसे जैसे भूमि, भू, धरा, धरती, पृथ्वी। विपरीतार्थक शब्द, जिन शब्दों के अर्थ एक दूसरे के विपरीत यानी उल्टे होते हैं उन्हें विपरीतार्थक शब्द कहते हैं, जैसे रात दिन, अच्छा बुरा। रचना या बनावट के आधार पर शब्द भेद। बनावट के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं। मूल या रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। मूल या रूढ़ शब्द, जिन शब्दों के टुकड़े नहीं किए जा सकते और जो शब्द परंपरा से किसी विशेष अर्थ में प्रयुक्त होते हैं उन्हें मूल या रूढ़ शब्द कहते हैं, जैसे घर, सूरज, दिन। यौगिक शब्द, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों को जोड़ने से बनते हैं उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं, जैसे सेना धनपति, सेनापति, अपधनमान अपमान, राजधनकुमार राजकुमार, रसोई धन घर रसोई घर आदि।
योग रूढ़ शब्द, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं, किंतु ये किसी एक अर्थ में ही प्रयोग होते हैं, उन्हें योग रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे जलज, जलधन ज, अर्थात जल में उत्पन्न हुआ। लेकिन जलज शब्द जल में उत्पन्न होने वाली वस्तुओं में से अब मुख्य रूप से अब कमल के अर्थ में रूढ़ हो गया है। चारपाई, नीलकंठ, गिरधर, चिड़ियाघर आदि शब्द योग रूढ़ शब्द हैं। स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद। हिंदी भाषा में स्रोत के आधार पर शब्दों के चार भेद होते हैं। तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशी शब्द। तत्सम शब्द। संस्कृत भाषा के जो शब्द हिंदी भाषा में बिना किसी बदलाव के ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे जिह्वा, दुग्ध, पक्षी, घट, सूर्य, चंद्रमा आदि। तद्भव शब्द। संस्कृत भाषा के जो शब्द थोड़े बदलाव के साथ हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे जीभ, दूध, पंछी, घड़ा, सूरज, चाँद आदि। नीचे कुछ तत्सम शब्द और उनके तद्भव रूप दिए गए हैं। तत्सम कार्य, तद्भव, काम, अग्नि, आग, मुख, मुंह, सप्त, सात, हस्त, हाथ, हस्ती, हाथी, पद, पांव या पैर, चंद्र, चांद या चंद्रमा, गृह, घर, ग्राम, गांव, दुग्ध, दूध, दधि, दही, आम्र, आम, शिर, सिर, उष्ट्र, ऊंट, सत्य, सच, सर्प, सांप, धूम, धुआं, क्षीर, खीर, दश, दस। देशज शब्द। जो शब्द देश के विभिन्न भागों में प्रचलित आम बोलचाल की भाषा से हिंदी में आ गए हैं, उन्हें देशज शब्द कहते हैं, जैसे खिड़की, चुन्नी, खटिया, लोटा आदि। विदेशी शब्द। विदेशी भाषाओं के जो शब्द हिंदी में प्रयोग किए जाने लगे हैं, उन्हें विदेशी शब्द कहते हैं, जैसे पेन, कार, बैंक, डॉक्टर, वकील आदि।
व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्द भेद। वाक्यों में शब्दों के व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्दों के दो मुख्य भेद होते हैं, विकारी शब्द, अविकारी शब्द। विकारी शब्द, जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण विकार यानी परिवर्तन आ जाता है, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। विकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। अविकारी शब्द, जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण कोई विकार यानी परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात वे सदैव एक जैसे ही रहते हैं, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। अविकारी शब्दों को अव्यय भी कहते हैं। अविकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। याद रखें, वर्णों का सार्थक मेल शब्द कहलाता है। अर्थ के आधार पर शब्दों के चार प्रकार होते हैं, एकार्थक, अनेकार्थक, समानार्थक, विपरीतार्थक। रचना के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं, रूढ़, यौगिक, योगरूढ़। स्रोत के आधार पर शब्दों के चार भेद होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी। व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्दों के मुख्य रूप से दो भेद हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्दों के चार भेद होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। अविकारी शब्दों के चार भेद होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक।